Hey guys welcome back to my another video. आप सबका फिर से स्वागत है एक वीडियो में। तो एक सब्सक्राइबर ने कमेंट सेक्शन में डाला था कि जॉब सिनेरियो के ऊपर बात करो कि अभी जॉब सिनेरियो कैसा है। तो मैंने उसको लिखा था कि सून, तो आज वो दिन आ गया जब इस चीज़ के बारे में बात करेंगे कि जॉब सिनेरियो अभी इस टाइम पे canada में कैसा है। मैंने टेक्निक्स, मैंने स्किल्स बताई क्या क्या सीख के आने चाहिए, मैंने आपको तरीके बताए, पर मैंने अभी ये नहीं बताया कि सिनेरियो कैसा है canada में जॉब का। मैंने आज से शायद छः सात महीने पहले बताया था कि नो जॉब्स इन canada, क्या ये बात सच है? तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक तकरीबन पाँच छः महीने बाद एक वीडियो बना रहा हूँ नो जॉब्स के ऊपर या जॉब्स के ऊपर या सिनेरियो के ऊपर। तो काफ़ी चीज़ें शेयर करूँगा, क्या क्या चीज़ें मैंने सीखी है और क्या क्या चीज़ें मैं आप लोगों को बता सकता हूँ जॉब ढूंढते वक्त। तो इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ। तो guys basically as a student जब हम यू सी डब्ल्यू में एम बी ए करने के लिए आ रहे होते हैं या किसी भी कॉलेज में, तो आपको पहले चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए। पहले एम बी ए पर्सपेक्टिव से बताता हूँ कि आपको एम बी ए फाउंडेशन तो नहीं लगा, तो उस केस में ये जॉब सिनेरियो चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो आप लोगों के लिए वैलिड ही नहीं होता, क्योंकि एम बी ए फाउंडेशन के टाइम पे आप जॉब्स नहीं कर सकते। तो ये टॉपिक एम बी ए फाउंडेशन वालों के लिए नहीं है, उनके पहले तीन महीने फाउंडेशन के लिए, पर उसके बाद जो वो फर्स्ट टर्म में आएंगे उसके बाद वो वैलिड है। तो गाइस आज से अगर चार पाँच महीने पहले की मैं बात करता तो मैं ये बोलता कि canada में प्रॉपर सरी या वैंकूवर साइड वाले एरिया में जॉब्स बहुत ज़्यादा कम है या हालात ख़राब है। पर आज के टाइम पे सिनेरियो बदलता जा रहा है, सिनेरियो में चेंजेस आ रहे हैं एंड काफ़ी चीज़ें डिफरेंट हो रही हैं। और जो जो नए स्टूडेंट्स आ रहे हैं उनको पहले मंथ में या पहले टू मंथ्स में जॉब मिल रही है, जहाँ कि बच्चे छः छः महीने खाली बैठते थे, आज उनको दो दो महीने में जॉब्स मिल रही हैं। पर ये जो सिनेरियो मैं बताने वाला हूँ वो सिनेरियो जस्ट एक वैंकूवर और सरी वाले एरिया का है, जिसमें मैं ब्रैम्पटन साइड वाले एरिया इंक्लूड नहीं करता, टोरंटो वाले इंक्लूड नहीं करता, क्योंकि ऐसा उसके बारे में मेरे को इतनी नॉलेज नहीं है। जितना मैं लोगों से पूछता हूँ मैं उस चीज़ों में यही सुनने को मिलता है। जैसे मेरे काफ़ी जानकार है वहाँ पे, तो मैं बोलता हूँ एक दिन मैंने अपने एक जानकार को बोला था कि यार मेरे एक फ्रेंड है उसको जॉब लगनी, तो उसने बोलता कि पिछले छः महीने से जॉब्स का इतना टंटा पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे लोगों के पास छः छः महीने से जॉब्स नहीं है टोरंटो में। तो उस हिसाब से कह सकते हो कि टोरंटो ब्रैम्पटन साइड थोड़ा बुरा हाल है, पर सरी साइड अब चीज़ें नॉर्मल नॉर्मल हो रही हैं एंड बेहतरी की तरफ बढ़ रही है, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ ना इस शहर में शायद सबसे ज़्यादा मेरे को इसलिए लगती है क्योंकि ये शहर बारह महीने खुला रहता है इन टर्म्स ऑफ वेदर। हाँ, दिसंबर, जनवरी या नवंबर लगा सकते हो कि थोड़ा एक्सट्रीम हो जाएगा, पर इतना एक्सट्रीम नहीं होगा कि सारे टाइम बर्फ़ पड़ी रहेगी या फिर सारे टाइम ऐसा हाल हो जाएगा कि आप जॉब्स पे जा ही नहीं सकते। तो सिनेरियो इन सेंस अगर मैं एक जॉब का बताऊँ ना कि जिस जॉब का सिनेरियो सबसे ज़्यादा खुलेगा, अगर आपके अंदर थोड़ा हिम्मत है और आप ठंड झेल सकते हो, तो एक जॉब है जिसके सिनेरियो सबसे ज़्यादा खुल सकते हैं, वो जॉब है सिक्योरिटी की।
तो सिक्योरिटी की जॉब है कि जिसमें ठंड में ना काफ़ी लोग सिक्योरिटी की जॉब्स करना पसंद नहीं करते और उस टाइम पे सिक्योरिटी की जॉब्स की ओपनिंग बहुत होती है और लोग बहुत जो सिक्योरिटी के जो एम्प्लॉयर होते हैं ना, वो उनको एम्प्लॉयज़ बहुत बहुत ज़्यादा मतलब क्वांटिटी में चाहिए होते हैं क्योंकि लोग छोड़ के जा रहे होते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि वैंकूवर में ना इतना ट्रैफिक नहीं है इस टाइम पे लोगों का ना, मतलब ट्रैफिक इन सेंस कि इतने लोग आते नहीं है हाई हाई उसमें क्वांटिटी में। जैसे ब्रैम्पटन में तो वो लगा पड़ा है कि भाई ब्रैम्पटन जाना, सबको ब्रैम्पटन जाना, तो वो चीज़ यहाँ पे है नहीं। हाँ माना कि सरी सारे इंडियंस का भरा हुआ, अपने पंजाबी, अपने हरियाणा के लोग, गुजराती भरे पड़े हैं एंड थोड़े बहुत चाइना कोरिया के लोग, थोड़े बहुत अफ्रीका के लोग भरे पड़े, पर उसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे ट्रैफिक हद से ज़्यादा है। हद से ज़्यादा ट्रैफिक वाली बात ब्रैम्पटन में कंसीडर कर सकते हैं और उसका क्या, उसके पीछे का क्या हो गया फिर कि जॉब्स ही नहीं है ब्रैम्पटन में। अगर ट्रैफिक ज़्यादा आई है तो यहाँ पे ट्रैफिक कम है as comparison to other cities, तो इस चक्कर में जॉब्स हाई है। अगर आप रेफरेंस भी लगाते हो तो आपको स्टार्टिंग एक मंथ में जॉब मिल जाएगी, ऐसा सच कभी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप वॉक-इन्स भी जाते हो तो आपको जॉब्स मिलेगी, बस आपको आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स दिखानी है और आपको कन्विंस कन्विंसिंग पावर आपकी हाई होनी चाहिए कि जब आपसे बंदा बात करे तो अगर बंदा एट अ टाइम आपसे थोड़ी बहुत बात भी करे तो वो इम्प्रेस हो जाए कि हाँ इस बंदे में दम है और रेफरेंस की जगह वो आपको रख लें। बेसिकली ईजिली जॉब्स, जो ईजी जॉब्स जहाँ मिल जाती है, ईजिली मिल जाती है, जहाँ पे ईजी जॉब्स यहाँ पे कोई भी नहीं है, तो ईजिली जॉब्स जहाँ मिल जाती है वो फूड कोर्ट। फूड कोर्ट में हर टाइम हायरिंग चल रही होती है क्योंकि फूड कोर्ट की जॉब टफ होती है। एंड उसमें क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हर दो मंथ में लोग छोड़ते हैं और हर दो मंथ में लोग हायरिंग हायर होते हैं। तो फूड कोर्ट में शायद बॉयज़ की जॉब ज़्यादा, बॉयज़ को जल्दी जॉब मिल सकती है एज़ कंपेरिजन टू गर्ल्स, क्योंकि गर्ल्स को इतना टफ काम करना नहीं पड़ता, बॉयज़ को फ्रीज़र में काम करना पड़ता है, बॉयज़ को हैवी सामान उठाना पड़ता है। तो ऐसा कोई इतना ज़्यादा होता, मतलब गर्ल्स के लिए नहीं होता, पर बॉयज़ के लिए ओपनिंग्स हर टाइम फूड कोर्ट में खुलती रहती है। दूसरी चीज़ कि आप क्लोथिंग ब्रांड्स में एज अ सिक्योरिटी गार्ड काम कर सकते कर सकते हो, एज अ सेल्स एसोसिएट काम कर सकते हो, तो उसके भी सिनेरियोज काफ़ी ज़्यादा हाई हैं। और अभी जो बेसिक चीज़ है कि ये सारा सिनेरियो डिपेंड किस चीज़ के ऊपर करता है, तो ये सारा सिनेरियो डिपेंड करता है कि अभी जो फुल टाइम वाला जो पॉलिसी है वो गवर्नमेंट आगे एक्सटेंड करती है नहीं करती। मेरे मानो तो वो फुल टाइम वाली पॉलिसी एक्सटेंड नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो नए इमिग्रेंट्स आएंगे, जो नए स्टूडेंट्स इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से आएंगे, उनके लिए टफ हो जाएगा जॉब ढूंढना, क्योंकि जो एम्प्लॉयर्स होंगे उनके पास ऑप्शन ज़्यादा होंगे कि पार्ट टाइम की जगह हमें फुल टाइम रखना रखना पड़ेगा, वो रखना प्रेफर करेंगे, क्योंकि उनके पास अवेलेबिलिटी अच्छी होगी, फुल टाइम अवेलेबिलिटी वाले बंदे उनके पास अवेलेबल होंगे और ट्रस्टेड बंदे होंगे, क्योंकि नए इमिग्रेंट्स पे इतनी जल्दी ट्रस्ट बनता नहीं है।
और यहाँ पे लोग रेफरेंस या रेफ़र आपको इसलिए नहीं करते क्योंकि एक बार जैसे फॉर एग्जांपल मैंने किसी को रेफ़र किया और वो बंदा कल को जॉब छोड़ के चला जाता तो उस केस में मेरा रेफरेंस ख़राब होगा और अगर मैं आगे किसी और को रेफ़र करूँगा तो वो मेरे रेफरेंस पे जॉब नहीं रखेंगे। तो ऐसे सिनेरियोज़ में ये भी है एंड जॉब सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लोग पूछते हैं कि यूसीडब्ल्यू के बाद जॉब्स रखने के चांसेस है या नहीं, तो गाइस मैं सच बताऊँ तो यूसीडब्ल्यू में कोई प्लेसमेंट प्रोग्राम है ही नहीं, बस थोड़ी बहुत ही प्लेसमेंट सेमिनार्स रख देते हैं, थोड़े बहुत फेयर जॉब फेयर्स रख देते हैं, पर इनका प्रॉपर प्लेसमेंट सेल भी नहीं है, ना ही प्लेसमेंट प्रोवाइड करते हैं। तो जो जो लोगों का डाउट है कि ये प्लेसमेंट प्रोवाइड करते हैं वो पूरा मैं खारिज कर देता हूँ कि वो प्लेसमेंट नहीं है। अब एक चीज़ और मैं कमेंट सेक्शन में जो लोग बोलते हैं, जैसे मैंने बोला कि यूसीडब्ल्यू टफ हो चुका है और अभी बंदे आके लिखते हैं कि फिफ्थ टर्म में हूँ मैं और मेरे को ऐसे कोई दिक्कत नहीं आ रही है, मैं पास आउट हो चुका हूँ, मैं 3.8 के साथ पास आउट हुआ है, तो उन लोगों की बात पे अगर आपको विश्वास करना तो आप कर सकते हो। पर मेरा मानना ये है कि उनके टाइम पे ना ऑनलाइन एग्जाम्स होते थे, उनके टाइम पे प्रोफेसर्स बहुत ज़्यादा लीनिएंट थे, जो कि अब के टाइम पे नहीं है, और जो कि फिफ्थ टर्म में बैठे 3.8 लेके बैठे हैं उनके टाइम पे ऑनलाइन एग्जाम्स होते थे, जो कि अब बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। तो जो जो आपको बोलता है कि फिफ्थ टर्म में या जो पास आउट है ना, जो जो बोलते हैं कि हमने इतने हाई स्कोर करे, तो उनके टाइम पे इतना टफ नहीं था university का लेवल, ठीक है, वो अब हो चुका है। और मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल ही टफ हो चुका है, वो आपकी मेहनत के ऊपर भी डिपेंड करता है। और जीपीए लेवल और सीजीपीए लेवल तो अब इन्होंने थोड़ा ऐसा ईजी कर दिया कि आपको हर सेमेस्टर में सीजीपीए तीन रखनी रखोगे या फिर पहले टर्म में नहीं है दूसरे में आ गई तो आपका थोड़ा अकेडमिक अलर्ट वगैरह से आप बच जाओगे। गाइज एंड जहाँ मैं काम करता हूँ मोबाइल स्टोर पे, वो ऐसा अभी हायरिंग का क्राइटेरिया बन रहा है। जिन जिन लोगों के पास मोबाइल टेक्नीशियन की नॉलेज है, तीन साल या चार साल का एक्सपीरियंस है, वो मेरे को एज अ इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकता है। वो देखो जिनको नहीं है वो प्लीज़ ना करना, क्योंकि आप लोगों का लोगों का भी टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि कल को मैं आगे से मना करूँगा अपने ओनर से बात करवाने के लिए स्टोर के एंड आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराने के लिए, जिनके पास जेन्युइन नॉलेज है। क्योंकि वो लोग देखो अगर आप बोलोगे है और वो लोग आगे से आपको टेक्नीशियन वाला काम करवा के देख लेंगे, अगर आपको नहीं आता होगा तो आपको राइट अवे बोल देंगे कि कल से आने की ज़रूरत नहीं है या ओके थैंक यू, आपका इंटरव्यू यही तक था। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि जिनके पास नॉलेज है ना मोबाइल स्टोर की या सेल्स एसोसिएट की या मोबाइल रिपेयर करने आते हैं, थोड़ी बहुत भी नॉलेज है या तीन साल का अच्छा एक्सपीरियंस है, जो canada west में आ रहा है, वैंकूवर में रहता है या सरी साइड रहता है या मैपल रिज साइड भी रहता है, उनके लिए एक चीज़ अच्छी बोल रहा हूँ मैं, एक जॉब अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। अगर आपको मोबाइल है आपको नॉलेज तो मैं आपको हायर करवा सकता हूँ अपने स्टोर के अंदर, पर उसके लिए आपको प्रॉपर नॉलेज होनी होनी चाहिए आपके पास, और आपको एक टेस्ट देना पड़ेगा या आपको एक इंटरव्यू से गुजरना पड़ेगा। उस सब चीज़ के बारे में मैं आपको आपसे बात करूँगा इंस्टाग्राम पे मेरे को पर्सनली टेक्स्ट करना या मेरे कमेंट सेक्शन में डालना कि आप लोगों को सच में आता नहीं आता। पर्सनल लेवल पे मैं भी थोड़े बहुत क्वेश्चन आपसे पूछ लूँगा क्योंकि थोड़ा बहुत मोबाइल में भी रिपेयर टेक्नीशियन हूँ, अब यहाँ पे आके सीखा है काम। जस्ट चंदन के बदौलत चंदन ने सिखाया काम, वो वही बंदा है जिसने बहुत हेल्प करी अभी यहाँ तक and hats off to him. और अभी तक स्टिल वही बंदा जो मेरे बारे में सोचता है यहाँ रह के canada में, बाकी घर वाले तो है ही। तो गाइस मैं ये बोलना चाहूँगा कि we are hiring and you have opportunity right now and I am offering the opportunity, but आपको टेक्नीशियन स्किल्स होनी चाहिए, आपको मोबाइल से रिलेटेड जानकारी होनी चाहिए। ये नहीं कि आपको नहीं है तो आप जॉब के चक्कर में मेल कर रहे हो या आप जॉब के चक्कर में यूट्यूब पे कमेंट या इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट मैसेज करो, नहीं। अगर मेरे को लगेगा कि आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो सॉरी गाइस, मैं आगे से आगे आपको आ, आगे आपको रेफ़र नहीं कर पाऊँगा। जिनको प्रॉपर नॉलेज है ना, जिनको अच्छी नॉलेज है, वो आके इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना। तो गाइज़ एक और नई वीडियो के साथ मिलेंगे दो दिन बाद, एक दिन बाद या तीन दिन बाद, पता नहीं। टॉपिक कमेंट सेक्शन में डाल देना कि किस टॉपिक पे अगली वीडियो लेके आऊँ। कैपिलानो university के बारे में काफ़ी बच्चों ने बोला, काफ़ी बच्चों ने ट्रिनिटी के बारे में बोला। यार मैं सच बताऊँ तो मैं इस टाइम पे उतने लेवल का बड़ा यूट्यूबर नहीं हूँ कि मैं कैपिलानो के बारे में या ट्रिनिटी के बारे में बच्चे ला के उनके इंटरव्यू कर सकूँ। अभी लेवल बढ़ाने में टाइम लगेगा, एक टाइम आएगा कि डिफरेंट university के बच्चे मैं लेके आऊँगा, पर थोड़ा टाइम दो मुझे, क्योंकि जैसे एसोसिएट्स ऑफ आर्ट्स का बच्चा लाने में मेरे को अपने रूममेट को ही वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया था, क्योंकि वो बिज़ी रहता था। यहाँ पे स्केड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी है। तो मिलते रहेंगे एक और वीडियो में। Till then do what whatever you want do, do not trouble your mom and dad. खुश रहो, आबाद रहो। ज़िंदगी एक बहुत छोटा सा सफ़र है जिसमें हमें ज़मीन से लेके आसमान तक का सफ़र तय करना पड़ता है और बहुत चीज़ें झेलनी पड़ती है। तो उसको हर एक दिन को एक एक्साइटमेंट, एक एन्जॉयमेंट के साथ जियो, ठीक है। ऐसे जियोगे तो आपकी लाइफ बहुत अच्छी जाएगी। इंडिया में जितना टाइम आपके पास आप canada आने से पहले उसको अच्छे से जी के आओ, क्योंकि यहाँ आने के बाद हद से ज़्यादा स्ट्रगल होने वाली है। ये मैं आप लोगों को नेगेटिव नहीं कर रहा, आप लोगों को पहले मोटिवेट कर रहा हूँ, पर इस स्ट्रगल के बाद जो होता है ना कि उम्मीद की किरणें दिखती है, वो स्ट्रगल के बाद ही दिखती है। रिवॉर्ड्स भी भगवान आपको स्ट्रगल के बाद ही देता है। तो till then do whatever you want do, do not trouble your mom and dad, do not trouble your mom and dad. Till then signing off from this YouTube video. Subscribe कर देना करण इन canada को, इस वीडियो पर लाइक्स अच्छे कर देना, कमेंट सेक्शन भर देना। बाय बाय गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आबाद रहिए, खुश रहिए और देश का नाम रोशन करिए। भारत माता की जय, हिंदुस्तान जिंदाबाद, लॉन्ग लिव इंडिया। इससे ऊपर कुछ भी नहीं है, ठीक है। Respect our country, respect India, क्योंकि जिसके जिस हम एक कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, एक पासपोर्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, रिपब्लिक ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, हम किसी स्टेट हरियाणा को रिप्रेजेंट नहीं करते, हम सिर्फ इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। तो respect our, respect India and till then bye bye.